जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक पर जिस टॉपिक को लेकर आप सभी को बहुत ज़बरदस्त तरीके से इंतज़ार हो रहा है। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्यारे साथियों UGC NET की आंसर की के बारे में। ऑलमोस्ट सभी के सभी सब्जेक्टों का एग्जाम हो चुका है और अब सभी के सभी कैंडिडेट आंसर की का इंतजार कर रहे हैं। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है वैसे ही हार्ट बीट भी बढ़ती जा रही है, धड़कन भी बढ़ती जा रही है। जैसे आप यूट्यूब पर खोलते हो और UGC NET लिखा हुआ दिखता है ना, तो तुरंत ऐसे लगता है कि भाई आंसर की के संबंध में ही है। जैसे कोई गूगल पर सर्च करते हो और UGC NET result update डालते हो, जैसे कुछ भी लिखा आ जाए कि भाई आंसर की आने वाली है, मतलब आंसर की शब्द देखते ही अब आपकी धड़कनें बढ़ जाती होंगी, क्योंकि अब टाइम आ चुका है वो कि अब आपकी आंसर की आने वाली है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ऑथेंटिक सोर्स के बेसिस पर कि आपकी आंसर की कब तक आ सकती है। तो सबसे पहले तो हम प्यारे साथियों यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि आंसर की का सिनेरियो क्या चल रहा है, आंसर की आने का सिस्टम क्या चल रहा है पिछले कुछ एग्जामों से। देखो, जिस दिन एग्जाम कंप्लीट होते हैं, मतलब जो लास्ट डेट होती है एग्जाम की, उससे लगभग दो वीक के बाद में आपकी प्रोविजनल आंसर की आ जाती है। ठीक है, जैसे प्रोविजनल आंसर की आती है उसके बाद लगभग दो दिन का टाइम दिया जाता है आपको करेक्शन करने के लिए, ऑब्जेक्शन करने के लिए। आप ऑब्जेक्शन कर देते हो और फिर उसके दो वीक बाद में आपका रिजल्ट आ जाता है। तो आपकी जो प्रोविजनल आंसर की है ना, वो आपका जो लास्ट एग्जाम होता है उससे लगभग दो वीक बाद आ जाती है। ठीक है, <coughs> अब एक जगदीश कुमार जी के द्वारा एक ट्वीट किया गया है, उसको हम एक बार पढ़ते हैं। देखो, इन्होंने ट्वीट किया है कि for the academic year 2024-25 UGC NET will be conducted by NTA from 10 June दो से 21 जून 2024। Result will be announced within three week of last test. For more details please visit. तो इन्होंने इसमें मेंशन कर दिया कि आपका जो रिजल्ट है ना वो अनाउंस कर दिया जाएगा आपका जो लास्ट एग्जाम है उसके तीन वीक के अंदर अंदर। ठीक है, अब देखो आपका जो लास्ट एग्जाम था वो चौदह दिसंबर को था। चौदह दिसंबर को सभी सब्जेक्टों के एग्जाम कंप्लीट हो गए थे, क्योंकि चेन्नई और आंध्र प्रदेश में बाढ़ की सिचुएशन आ रही थी, जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट थे जिन्होंने एग्जाम नहीं दे पाए। तो उन सभी कैंडिडेट जिनका इस आपदा की वजह से एग्जाम नहीं हो पाया, तो उनको दोबारा से एग्जाम देने का मौका दिया गया था चौदह दिसंबर को। तो चौदह दिसंबर को लास्ट एग्जाम था।
ठीक है, और इसके तीन वीक मतलब चौदह दिसंबर से आप इक्कीस तारीख ऐड कर लो, उसके बाद मतलब इक्कीस दिन ऐड कर लो, चौदह दिसंबर में आप इक्कीस दिन ऐड कर लो, तो लगभग होता है ये पाँच से सात जनवरी के बीच में। तो पाँच सात जनवरी के बीच में आपका रिजल्ट आ सकता है। और यदि हम आंसर की के बारे में डिस्कस करें तो प्यारे साथियों आपकी जो प्रोविजनल आंसर की है ना वो लगभग अट्ठाईस उनतीस दिसंबर तक आ सकती है। अट्ठाईस उनतीस दिसंबर तक आपकी प्रोविजनल आंसर की आ जाएगी। उसके बाद में आपको दो से तीन दिन का टाइम दिया जाएगा करेक्शन करने, ऑब्जेक्शन करने के लिए, और फिर उसके बाद में आपकी फाइनल आंसर की आएगी, उसी दिन उसी टाइम आपका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, तो अब बहुत लंबा समय नहीं बचा हुआ है आपकी आंसर की आने का। और जो कैंडिडेट जिनको ऐसा लग रहा है कि यार हमारा पेपर बहुत अच्छा खासा नहीं हुआ, जिस तरीके से हम सोच रहे थे वैसा हमारा पेपर नहीं हुआ, आपको लग रहा है कि यार हमारा आपकी बार जेआरएफ नहीं हो पाएगा, नेट क्वालिफाई नहीं हो पाएगा, तो प्यारे साथियों यहाँ पर Geography और नेट के First Paper का गारंटी बैच शुरू हो चुका है। फिलहाल में फीस में फिफ्टी परसेंट का ऑफ चल रहा है, आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। गारंटी बैच है, गारंटी बैच केवल और केवल इसी टारगेट के साथ शुरू हो रहा है कि हमें जून दो हज़ार चौबीस में हर हाल में जेआरएफ क्वालिफाई करना है। ठीक है, जिन कैंडिडेटों के First Paper में बहुत अच्छा स्कोर नहीं हो पाता, First Paper की वजह से उनका नेट क्वालिफाई नहीं हो पाता, जेआरएफ क्वालिफाई नहीं हो पाता, First Paper को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो उन सभी कैंडिडेटों के लिए First Paper वाला जो गारंटी बैच है वो रामबाण सिद्ध होने वाला है। ठीक है, तो आप ये गारंटी बैच ज्वाइन कर सकते हैं। बैच ज्वाइन करने के लिए प्यारे साथियों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने कॉन्टैक्ट नंबर दिए हैं, वहां पर आप मेरे से व्हाट्सएप पर चैट करें या कॉल करें और गारंटी बैच के संबंध में संपूर्ण जानकारी लें। या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने First Paper और Geography दोनों के गारंटी बैच का लिंक दे दिया, उन वीडियोस को भी आप देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों, फिर मिलते हैं हम इसी तरीके से दूसरे बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ।